घर में मंदिर सभी के घरों में होता है और सब लोग अपने अपने तरीके से उसे सजा करके रखते हैं। तो मैं भी रखती थी पहले, वो दिखाई थी आप लोगों को। अब मैं फिर से उसको रिनोवेट एक तरह से कर रही हूँ और कुछ न्यू कपड़े उसमें ऐड कर रही हूँ और पर्दे भी लगाऊंगी। तो सब कुछ लगने के बाद कैसा दिख रहा है मेरा मंदिर और पहले कैसा दिख रहा था, सब कुछ आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में। तो देखिए इस तरीके से मेरा पहले था मंदिर और उसमें कोई पर्दा वर्दा नहीं लगा हुआ था। तो मैं अभी इसमें एक नया चीज़ ऐड की हूँ, वो है पर्दा। यह है साटन का कपड़ा, बहुत ही सस्ता मिल जाता है। एक प्लेट मोमोज आप खाते हैं उतना में ही ये पर्दा आ जाएगा। तो ये पर्दे को लगाने का बेनिफिट ये है कि रात में लगा देंगे और दिन में इसको हटा देंगे और धूल से भी बचे रहेंगे सारे भगवान जी। अब यहाँ चलिए पास से मैं दिखाती हूँ सारे चीज़ों को। तो ये साटन का कपड़ा है दोस्तों और इसको आप लगा दीजिए, ये चमकता है तो काफ़ी प्यारा लगता है, इसमें चमक होता है। लेकिन कॉटन के कपड़ों में कोई चमक नहीं होता है। इसे मैं एक धागे के थ्रू उस पर्दे को टांग दी हूँ, इसमें कुछ भी जो तो वायर आता है पर्दा वाला वही। और यहाँ पे देखिए फर्श पे जो है मैं बिछा दी हूँ कॉटन के कपड़े, उसमें साइड में मैं लगा दी हूँ साटन का कपड़ा, तो काफ़ी प्यारा लग रहा है। आप भी ऐसे बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। मैं साटन का कपड़ा पहला बार यूज कर रही हूँ और मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए मैं आप लोग के साथ भी शेयर कर रही हूँ। शायद आप लोग को अच्छा लगे तो आप लोग भी ऐसा बना सकते हैं। और इसके नीचे भी मैं वैसे ही बनाई हूँ। यहाँ पे मेरे देखिए गणपति जी हैं और लक्ष्मी जी उनके साइड में हैं वो जगन्नाथपुरी भगवान, और उसके बाद इधर में सारे भगवान जी हैं। और इस तरीके से मैं अपने सेकंड फ्लोर को सजाई हूँ। फर्स्ट और सेकंड पर भगवान जी हैं। ये शंख के लिए मैं एक स्थान दी हूँ, उनके लिए एक अलग से बिछा बिछा दी हूँ कपड़े। और इसके बाद नीचे में मैं जो भी पूजा में यूज होता है सारा सामान को मैं यहाँ पे ऑर्गेनाइज करके रखी हूँ। कुछ डब्बे बड़े हैं, कुछ छोटे हैं, इस तरीके से। ये शाम का टाइम का शूटिंग है दोस्तों। यहाँ पे मैं देखिए बुक रखी हुई हूँ और ये बुक है जो कि गीता है, कुछ और बुक है जैसे कि आरती का बुक है और हनुमान चालीसा वगैरह। और ये देखिए भीम के जो डिब्बा है इसमें साबुन नहीं है दोस्तों, इसमें देखिए बत्ती है। तो इस इस तरीके के डिब्बे को भी हम लोग अच्छे यूज कर लेते हैं। हम लोग के माइंड में ऐसा मतलब middle class फैमिली का ये माइंडसेट होता है कि कोई भी चीज़ फेंकना क्यों, चलिए उसका फिर से यूज कर लिया जाए। तो इस तरीके से मैं यूज कर लेती हूँ ऑर्गेनाइज़र के रूप में। तो ये रहा मेरा पूरा मंदिर का व्यू। इसके नीचे में कुछ नहीं खास है। देखिए एक तख्ता रखा हुआ है, इसको बुक पढ़ते टाइम यूज किया जाता है। अगर आपके घर में होगा गीता उपदेश तो उसके साथ ये बुक ज़रूर मिलेगा आपको गीता पढ़ने के लिए, क्योंकि बड़ा बुक होता है तो इस इस तरीके का तख्ता का यूज़ करना पड़ता है। अगर उसको हाथ में लेके पढ़ेंगे तो फट जाएगा और ज़मीन पे रखेंगे तो भी फटने का चांस है। इस तरीके से रख के पढ़ते हैं तो फटता नहीं, इसीलिए वो ज़रूरी है। तो चलिए यह पूरा सेटिंग मैं आपको दिखा दी अपने क्या बोलते हैं, भगवान के घर का मतलब मंदिर का। पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जब पूजा करना होगा तो इसे हटाएंगे और नहीं तो इसे पर्दे को लगा देंगे, जिससे डस्ट फ्री मंदिर बना रहेगा। Thank you friends, thanks for watching.